आगे बढ़ते हैं, कैपिटल मार्केट रेगुलेटर SEBI की 15 मार्च को बोर्ड बैठक हो रही है। बैठक में मुख्य तौर पर ease of doing a business से जुड़े मुद्दों पर चर्चा और फैसले होने की उम्मीद है। इस खबर पर डिटेल के साथ जुड़ रहे हैं ब्रजेश कुमार। ब्रजेश जी, हम देख रहे हैं कि ये बैठक होने वाली है और इस बैठक में कई महत्वपूर्ण फैसले भी लिए जाएंगे। सबसे पहले तो ये समझाएं कि इस बैठक का एजेंडा क्या होगा, मुद्दे कौन-कौन से होंगे।
SEBI बोर्ड के एजेंडे में ज़्यादातर ऐसे मुद्दे हैं जिनका मकसद है ईज ऑफ डूइंग Business. इसमें सबसे अहम मुद्दा यह है कि IPO को लाना किस तरह से और आसान किया जा सकता है। इसमें जो मिनिमम प्रमोटर कंट्रीब्यूशन तय करने का नियम है उसको और आसान बनाया जा सकता है। यानी सिक्योरिटीज़ के कन्वर्जन के जरिए अगर प्रमोटर कंट्रीब्यूशन जो 20% की शर्त है उसे पूरा किया गया पूरा किया जाता है तो IPO लाने की छूट होगी। साथ ही अगर इस कंट्रीब्यूशन में 20% से अगर कम है प्रमोटर कंट्रीब्यूशन तो भी IPO किस तरह से लाया जा सकता है इसका रास्ता भी आसान बनाया जाएगा। साथ ही अगर इशू का साइज किसी वजह से बदलना पड़ता है कंपनियों को तो उनको दोबारा डीआरएचपी दाखिल करना पड़ता है SEBI के पास, तो इसके इससे जो जुड़ा नियम है वो भी आसान किया जाएगा। साथ ही जो कंपनियां IPO लाती हैं उनके लिए भी ज़रूरी है कि एक परसेंट रकम SEBI के पास बतौर डिपॉजिट वो उन्हें रखना पड़ता है, तो एक परसेंट जो डिपॉजिट रखने का नियम है इसको भी खत्म करने पर विचार किया जा सकता है। साथ ही कंपनियों के कंप्लायंस से जुड़े कई नियम हैं जिनको भी आसान बनाया जा सकता है। जैसे कि बहुत सारे SEBI के करीब 10 रेगुलेशन ऐसे हैं जो कंपनियों के मार्केट कैप के आधार पर लागू होते हैं और मार्केट कैप कई बार बहुत तेज़ी से घटते या बढ़ते हैं, तो उन स्थितियों में कंपनियों के लिए कंप्लायंस की चुनौती पैदा हो जाती है, तो इसको भी आसान किया जाएगा। साथ ही कई मामलों में बोर्ड की मीटिंग की पूर्व सूचना जो है देने का नियम 2 से लेकर के 11 दिन तक का है, तो ऐसे मामलों को यूनिफॉर्म करते हुए 2 दिन का नियम जो है वो लाया जा सकता है। इसके अलावा एक और जो अहम मुद्दा है वो है टी प्लस जीरो settlement का, यानी जिस दिन सौदा किया उसी दिन खाते में शेयर आ जाएंगे या खाते में पैसे आ जाएंगे। तो इसको लेकर के डिस्कशन पेपर भी जारी किया गया था और इसकी बाकायदा टाइमलाइन भी आ चुकी है लागू करने की, लेकिन इसे बोर्ड के पास ले जाया जा रहा है ताकि कहीं कोई और अड़चन ना हो। इसके अलावा जो क्लियरिंग कॉरपोरेशंस हैं उनके लिए सिंगल बैंक एक्सपोजर का नियम है उसको भी मंजूरी दी जा सकती है। इस पर डिस्कशन पेपर पहले ही आया था। साथ ही कंपनियों के जो कई बार अहम पदों पर बैठे लोग हैं उनको बहुत सारी कंपनी की इनसाइडर इंफॉर्मेशन होती है और हमेशा उनके पास होती है। ऐसे लोगों के लिए ट्रेडिंग करना किस तरह से आसान बनाया जाए, उनकी उनके ऊपर जो पाबंदियां हैं वो कैसे कम की जाएं, इससे जुड़ा नियम भी पास हो सकता है। साथ ही जो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स हैं उनमें जो चुनिंदा कैटेगरी है जहां जिनकी जिनसे मिनिमम प्रमोटर शेयर होल्डिंग नियम के उल्लंघन का खतरा नहीं है, उनके लिए डिस्क्लोजर का जो कड़े डिस्क्लोजर का जो नियम है उसको आसान बनाया जा सकता है। साथ ही एआईएफ से जुड़े कई नियमों को SEBI बोर्ड मंजूरी दे सकता है। इसके अलावा रीट्स और इनविट से जुड़े कुछ नियम हैं जो बोर्ड जिन पर फैसला ले सकता है।